नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त रेशम खान, हमारे चैनल आयरवेदी खाजाना में आपका स्वागर करते हूँ कसरत करने के बाद ना खाएं यह है फूड्स दोस्तों क्या आप जानते हैं कि आप रोज बैयाम करते हैं? अगर हाँ, तो आपके लिए कुछ प्रकार के फूड्स जैसे दून, दही, सबजी, आदी का सेवन करना बेहत जरूरी है दोस्तों, इन फूड्स को कसरत करने के बाद जरूर खाएं अगर आप इनका हर रोज सेवन करेंगे, तो आपको पूरी एनरजी मिलेगी और आपका शरीर फिर से फिट रहेगा परन्तु, आज हम आपको ऐसे फूड्स बता रहे हैं, जिनको वर्काउट के बाद खाना बिलकुल मना है तो आईए, डालते हैं इन पर नजर, एक कच्ची सब्जिया, हरी और पत्तेदार सब्जियों का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इनमें बहुत सारे पोशक तक वो होते हैं, जो शरीर को पूरी उर्जा देते हैं आप इन्हें सूप के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बयायाम के ठीक बात इन्हें बिलकुल ना खाएं नमबर दो, मिठाईया कसरत के बाद मिठाईयों को बिलकुल सेवन ना करें, क्योंकि इनमें शक्कर की मात्रा अधिक होती है केक और पेस्ट्रिर्ट से भी दूर रहें क्योंकि इन्हें व्ययाम के बाद खाने से शरीर दुर्बल होता है नमबर तीन मसालेदार खाना यह भोजन पेट में कई प्रकार की गरवड़ी पैदा कर देता है और उर्जा तो आपको बिल्कुल ही नहीं मिल पाती साथ ही इसे खाने से आपका व्ययाम भी व्यर्थ चला जाता है नमबर चार बसायुक्त फूट्स दोस्तो बसायुक्त आकार तो बिल्कुल ही मत खाए जैसे समोसा, चिप्स आदी इससे भी व्ययाम बेकार जाता है नमबर बांच बीन्स हर प्रकार की बीन्स में बहुत सारे पोशक तत्व होती हैं लेकिन इनमें गैस की शिकायत हो सकती है इसलिए व्ययाम के ठीक बात इन्हें ना खाएं पर भोजन में इसका सेवन कर सकते हैं नमबर छे, एनर्जी बार बहुत सारे एनर्जी बार ऐसे होती हैं इनमें फैट और शुगर होता है यही कारण है कि इसे खाने से आपको उर्जा महसूस होती है लेकिन यह आपके बलड शुगर को कंट्रोल नहीं कर पाती अते, बयायाम के बाद इसे खाने की भूल बिलकुल ना करें तो दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक पर सब्सक्राइब करना बिलकुल ना मुले ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे